सभी बैंकर मित्रों को मेरा नमस्कार आज संसद में Bank of Maharashtra द्वारा जारी किये गए बेहद शर्मनाक सर्कुलर जिसमें बैंक शाखाओं को इंशरेंस क्रॉस सेलिंग के निर्देश दिये गए थे कि कोरोना वाइरस के महामारी के समय उचित अफसर है इंशरेंस पॉलिसी ब कर मुखर विरोध किया आज उसी का परिणाम है कि यह मुद्दा संसद तक पहुँच गया हम बैंकरों के मुद्दों को ना केवल उठाते हैं बलकि अन्जाम तक भी पहुँचाते हैं आज संसद में जो हुआ उसे देखें करोना वाइरस की वज़े से आज सिर्फ देश भर में नहीं पूरे दुनिया भर के अंदर जितने भी प्रिवेंटिव और प्रिकॉशनरी मेजर्स लिए जा रहे हैं सारे लोग सरकार ने कहीं धंदे दुकाने बन कर दो तो बन कर दिये गए एजूकेशन इंस्टिउशन ब करके ये कहा है कि देश भर में करोना वाइरस पहला हुआ है लोग परिशान है तो अपने इंशुरेंस प्रोड़क्स उसके अंदर बेचो देखिए उसमें क्या लिखा है लुकिंग अट रिस्क आफ पैंडेमिक को करोना वाइरस और डिमांड ऑफ हेल्थ इंशुरेंस पॉर्चुनिटी ये बैंक आफ महराश्रा सरकारी बैंक है जहां एक तरफ हम दूसरे लोगों को कह रहे हैं कि अपना कारोबार बन करो बलकि यहां तक कहा है कि स्पेशल ड्राइब चलाओ इस पीरेड के अंदर की कोरोना वाइरस की वज़े से जितने इंशुरेंस बैंक्स बेचे गए है तो अध्यक्ष मौदे हम चाहेंगे कि इस तरह की बैंक्स जो लोगों को इस मौखे के ओपर अपना धंदा कारोबार बढ़ाने के लिए जो कर रहे हैं उनके ओपर कुछ ना कुछ कारवाई होनी था